आज हम बात करेंगे Andman & Nicobar Islands के बारे में। दोस्तों 8349 स्क्वायर किलोमीटर में फैले ये आइलैंड्स 572 आइलैंड्स की एक चेन है जो कि दो ग्रुप्स में डिवाइडेड है, जिसमें कि एक है अंडमान ग्रुप ऑफ आइलैंड्स और दूसरा है निकोबार ग्रुप ऑफ आइलैंड्स। और इसी ग्रुप ऑफ आइलैंड्स में से एक आइलैंड है ग्रेट निकोबार आइलैंड, जिस पर मौजूद है इंदिरा पॉइंट, और ये पॉइंट इंडोनेशिया के रोंडो आइलैंड से केवल 163 किलोमीटर के डिस्टेंस पर ही मौजूद है। और इन दोनों पॉइंट्स को सेपरेट करता है ग्रेट चैनल। और इतना ही नहीं, ये आइलैंड नॉर्थ में प्रिपेरिश चैनल और अंडमान निकोबार के बीच 10 डिग्री चैनल और साउथ में 6 डिग्री चैनल जैसे चोक पॉइंट्स को भी डोमिनेट करते हैं। चलिए अब समझते हैं इनकी स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस क्या है। इंडोनेशिया और मलेशिया के बीच में सिचुएटेड है स्ट्रेट ऑफ मलाका, जो कि इन आइलैंड्स के नदर्न पॉइंट से केवल 200 किलोमीटर के डिस्टेंस पर ही मौजूद है। और इस स्ट्रेट ऑफ मलाका की इंपॉर्टेंस चाइना के लिए बहुत ही ज्यादा है, क्योंकि चाइना जो अपना 80% ऑयल मिडिल ईस्ट और अफ्रीकन रीजन से इंपोर्ट करता है, वो सब स्ट्रेट ऑफ मलक्का रूट से ही होकर गुजरता है। और बस चाइना का ही नहीं बल्कि पूरे वर्ल्ड का 85 टू 90% क्रूड ऑयल भी इसी रूट से होकर गुजरता है। और मान लेते हैं अगर इंडिया इस रूट को ब्लॉक करता है तो चाइना को इंपोर्ट एक्सपोर्ट करने में दिक्कत जरूर आएगी। और इन आइलैंड्स की इंपॉर्टेंस को अच्छे से समझते हुए इंडिया यहाँ 75,000 करोड़ का मैसिव इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट भी डेवलप कर रहा है।